दोस्तों, मुख्तार अंसारी के परिवार को एक बार फिर बड़ा झटका लग सकता है। Akhilesh यादव, samajwadi party के राष्ट्रीय अध्यक्ष Akhilesh यादव गाजीपुर में afzal ansari का टिकट काट सकते हैं। Akhilesh यादव अब तक कई सीटों पर प्रत्याशियों में फेरबदल कर चुके हैं और अब नंबर गाजीपुर का है। लेकिन गाजीपुर में afzal ansari का टिकट क्यों काटा जा सकता है या फिर इसके पीछे की वजह क्या है? वजह दरअसल दोस्तों है एक पुराना मामला, और वो मामला है कृष्णानंद राय की हत्या से जुड़ा हुआ। कृष्णानंद राय की हत्या में afzal ansari को 29 अप्रैल 2023 को 4 साल की सजा और जुर्माना हुआ था। इसके बाद उनकी संसद की सदस्यता चली गई, जिसके बाद हाई कोर्ट वो गए, फिर सुप्रीम कोर्ट गए। सुप्रीम कोर्ट ने उनकी सजा पर रोक लगाई और तकरीबन चार साढ़े चार महीने के बाद afzal ansari सलाखों के बाहर आए। उनकी सजा पर रोक रही, उनकी संसद की सदस्यता भी बहाल कर दी गई। लेकिन संसद की सदस्यता दो शर्तों पर बहाल हुई। पहली कि वो इस दौरान संसद से किसी भी तरीके का वेतन, किसी भी तरीके की सैलरी विड्रॉ नहीं कर पाएंगे, और दूसरा वो सदन में किसी भी बिल पर वोट नहीं कर पाएंगे। afzal ansari बाहर आए, उसके बाद वो गाजीपुर में एक्टिव हुए। फरवरी के महीने में Akhilesh यादव ने गाजीपुर में उनको टिकट दे दिया, लेकिन मार्च के आखिर में मुख्तार अंसारी का निधन हुआ। उसके बाद afzal ansari के घर उनको सांत्वना देने Akhilesh पहुंचे भी। लेकिन गाजीपुर की ये जो पूरी लड़ाई है, ये जो पूरी टिकट की जो खबरें चल रही हैं कटने की, वो इस वजह से हैं क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने उस वक्त हाई कोर्ट को यह आदेश दिया था कि afzal ansari की सजा का जो मामला है उसे 30 जून 2024 के पहले खत्म कर लिया जाए, निस्तारित कर लिया जाए। अब 19 अप्रैल को इस मामले में हाई कोर्ट में एक सुनवाई हुई, लेकिन सुनवाई पूरी हो नहीं सकी और अगली तारीख दे दी गई। अगली तारीख 2 मई की है। afzal ansari को 4 साल की सजा है और संविधान के हिसाब से, कानून के हिसाब से 2 साल से ज्यादा अगर किसी को सजा है तो वो चुनाव नहीं लड़ सकता। अब दोस्तों, गाजीपुर में जो नामांकन की पूरी प्रक्रिया है, पहली बात गाजीपुर में जो चुनाव है वो 1 जून को वहां वोट पड़ने हैं, लेकिन नामांकन का जो प्रोसेस है, नॉमिनेशन जो शुरू होगा वो 4 मई से शुरू हो जाएगा और वो तकरीबन 14 मई तक चलना है। तो ऐसे में अगर afzal ansari पर जो 2 मई की सुनवाई है उसमें हाईकोर्ट अगर सजा को बरकरार रखता है पहला, या फिर सजा को बढ़ा देता है, इन दोनों स्थितियों में afzal ansari चुनाव नहीं लड़ सकते। afzal ansari चुनाव तभी लड़ सकते हैं जब हाईकोर्ट उनकी सजा को खत्म कर दे या फिर 2 साल से कम कर दे, और ऐसा फिलहाल इस मसले में नजर आ नहीं रहा है। यानी afzal ansari का चुनाव लड़ना मुश्किल में पड़ गया है। ऐसे में Akhilesh यादव के सामने उनका टिकट काटने के अलावा दूसरा कोई ऑप्शन फिलहाल है नहीं। मुख्तार अंसारी के बड़े बेटे हैं अब्बास अंसारी, वो विधायक हैं लेकिन वो जेल में हैं। afzal ansari के जो सबसे बड़े भाई हैं सिबगतुल्लाह अंसारी, जो खुद विधायक रहे, उनके बेटे हैं मन्नू अंसारी, वो भी विधायक हैं।
लेकिन इन तमाम बातों के बीच में अटकलें इस बात की लगाई जा रही हैं कि अगर afzal ansari का टिकट Akhilesh यादव काटते हैं तो टिकट परिवार में ही रहेगा। और ऐसी चर्चाएं हैं कि गाजीपुर की सीट से फिर उमर अंसारी, यानी जो मुख्तार अंसारी के छोटे बेटे हैं और मुख्तार अंसारी के निधन से लेकर अंतिम संस्कार तक की पूरी प्रक्रिया में हर हर मौके पर उमर अंसारी नजर आए, तो माना जा रहा है कि अगर afzal ansari का टिकट कटा तो फिर यह टिकट उमर अंसारी को मिल सकता है। अब देखना होगा कि 2 मई को कोर्ट में क्या कुछ होता है। कोर्ट में सुनवाई होती है, उसमें अफजाल को सजा मिलती है, बढ़ाई जाती है, रोक लगती है, क्या कुछ होता है। और दोस्तों इसी बीच कृष्णानंद राय के परिवार ने, कृष्णानंद राय की पत्नी अलका राय और उनके बेटे ने एक अर्जी दाखिल की है कि afzal ansari की जो सजा है वो कम है, उसे बढ़ाया जाए। और अब इन दोनों अर्जियों पर, एक अर्जी afzal ansari की सजा कम करने को लेकर है और एक अर्जी कृष्णानंद राय के परिवार की तरफ से है। इन दोनों अर्जियों पर 2 मई को सुनवाई होनी है और फिलहाल इंतजार करना होगा 2 मई का। लेकिन उससे पहले samajwadi party, Akhilesh यादव और मुख्तार अंसारी, afzal ansari के परिवार ने अपने प्लान बी पर काम करना शुरू कर दिया है ताकि गाजीपुर में चुनाव लड़ना खटाई में ना पड़ जाए। afzal ansari का अगर टिकट कटता भी है तो वो टिकट परिवार में ही रहे और उसके लिए सबसे बड़े दावेदार उमर अंसारी हैं।